इस वीडियो में हम साबित करेंगे अंतर्लिखित कोण प्रमेय, जिसे कभी-कभी अंतर्गत कोण प्रमेय भी कहा जाता है। तो यहाँ पे मैं तुम्हें पहले बताऊँ कि अंतर्लिखित कोण क्या होता है। तो एक ऐसा कोण जो वृत्त के ऊपर किसी भी तीन बिंदुओं से बने। तो यहाँ पर मैं तीन बिंदुओं बना लेता हूँ। तो यहाँ पर ये एक, ये हो गया दो और समझो कि ये रहा तीन। तो इन तीनों से जुड़ता हुआ मैं एक कोण बनाता हूँ यहाँ। तो ये जो कोण है, इस कोण को हम कहते हैं अंतर्लिखित कोण। ये वाला जो कोण है ये कहलाता है अंतर्लिखित कोण। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ कि ये होता है अंतर्लिखित कोण, और इसके द्वारा यहाँ पर जो चाप बन रही है, ये वाली चाप, इसे मैं पीले रंग से दर्शाता हूँ। तो ये वाली जो चाप है इसे हम कहते हैं अंतखंडित चाप। तो ऐसी चाप जो अंतर्लिखित कोण के द्वारा बने उसे हम कहते हैं अंतखंडित चाप। और अब इस अंतखंडित चाप से बनता हुआ जो केंद्रीय कोण होगा, यहां से मैं इसे जोड़ देता हूं, तो ये जो कोण है इसे हम कहते हैं केंद्रीय कोण। अब अगर इस केंद्रीय कोण का मान है समझो कि थीटा, तो जो ये अंतर्लिखित कोण है, अगर इसे मैं नाम दे देता हूं यहां पर x, तो अंतर्लिखित कोण का जो मान होता है वो केंद्रीय कोण का आधा होता है। तो यहां पे मैं लिखता हूं कि जो अंतर्लिखित कोण है हमारा x, उसका जो मान होता है वो केंद्रीय कोण का आधा होता है, वो होता है एक बटा दो गुणा हमारा केंद्रीय कोण जो है यहाँ पर थीटा। तो ये है अंतर्लिखित कोण प्रमेय, जो कहता है कि जो अंतर्लिखित कोण है उसका जो मान है वो केंद्रीय कोण का आधा होता है। उदाहरण के तौर पर अगर यहाँ पे जो केंद्रीय कोण है समझो कि वो होता 50 डिग्री, तो जो हमारा अंतर्लिखित कोण है वो होता 25 डिग्री। तो ये है अंतर्लिखित कोण का प्रमेय। तो चलो अंतर्लिखित कोण के प्रमेय को सिद्ध करेंगे। अब यहाँ पे मैं एक अंतर्लिखित कोण बना लेता हूँ। तो अंतर्लिखित कोण बनाने के लिए मेरे पास यहाँ पर तीन प्रकार हैं, जहाँ पर अंतर्लिखित कोण की जो दोनों भुजाएं हैं या जो दोनों किरणें हैं वो यहाँ पर केंद्र के एक ही तरफ हों, या फिर वो दोनों भुजाएं केंद्र के अलग-अलग तरफ हों, या फिर उनमें से एक भुजा केंद्र से ही गुजरती हो। तो यहाँ पर वो एक भुजा केंद्र से ही गुजर रही है। तो ये हो गए तीन प्रकार। तो चलो सबसे पहले ये वाला प्रकार साबित करें जहां पे एक भुजा या एक किरण केंद्र से गुजर रही है। तो इस वाले कोण को, अंतर्लिखित कोण को मैं ले लेता हूं यहां पर x, और इसके साथ मैं दर्शा देता हूं हमारी अंतखंडित चाप। तो यहां पर ये हो जाएगी हमारी अंतखंडित चाप, और इसके साथ ही साथ मैं बना लेता हूं हमारा केंद्रीय कोण। तो फिर वो यहां से लेकर यहां से लेके ये होगा हमारा केंद्रीय कोण।
जिसे हम नाम दे देते हैं थीटा। तो केंद्रीय कोण हो गया हमारा थीटा। अब चलो हम ये साबित करने की कोशिश करते हैं कि जो x है वो बराबर होगा एक बटा दो गुणा थीटा। अब यहाँ पर ये है केंद्र और यहाँ से जो ये भुजा है ये हमारी त्रिज्या है, यहाँ से ये भुजा भी त्रिज्या है, यहाँ से ये भुजा भी त्रिज्या है। तो यहाँ पर अगर तुम देखो तो ये वाली जो भुजा है वो त्रिज्या है, इसे मैं आर लेता हूँ रेडियस, या फिर ये वाली जो भुजा है वो भी त्रिज्या है, इसे भी मैं आर ले लेता हूँ यानी कि रेडियस। तो अब अगर तुम इस वाले त्रिभुज को देखो, इसे मैं ज़रा नीले रंग से दर्शा देता हूँ। अब अगर तुम इस नीले रंग के त्रिभुज को देखो तो यहाँ पर ये तो हमें मिल रहा है समद्विबाहु त्रिभुज, क्योंकि यहाँ पे दो भुजाएँ बराबर हैं। तो इसके जो कोण होंगे, जो संगत कोण होंगे इस भुजाओं के सामने, वो भी बराबर होंगे। तो ये वाला कोण इस भुजा के सामने है, तो इस भुजा के सामने जो ये वाला कोण है वो भी बराबर होगा, यानी वो होगा x। तो ये हो गया हमारा एक समद्विबाहु त्रिभुज। और इस त्रिभुज में दो कोण तो हमें पता चल गए। अब ये जो तीसरा कोण है यहाँ पर, ये कितना होगा? तो अब अगर तुम देखो तो ये दोनों जो हरे कोण हैं यहाँ पर, वो दोनों के दोनों संपूरक कोण है, क्योंकि यहाँ पर एक सीधा कोण बन रहा है 180 डिग्री का। तो ये अगर थीटा है तो ये वाला कोण सीधी सी बात है, ये होगा 180 ऋण थीटा। तो यहाँ पर इस नीले त्रिभुज में हमें तीनों कोण पता चल गए हैं और हम जानते हैं कि तीनों कोणों को अगर हम जोड़ेंगे तो हमें मिलता है 180। तो चलो मैं तीनों कोणों को जोड़ लेता हूं, तो हमें मिलेगा x धन x धन ये हरा वाला कोण, तो हमें मिल रहा है यहाँ x धन x धन ये हरा वाला कोण जो है 180 ऋण थीटा, 180 ऋण थीटा, ये बराबर होगा 180 के। अब यहाँ पर ये 180 180 अगर दोनों तरफ मैं घटा दूं तो ये तो चला जाएगा। तो हमें यहाँ क्या मिलेगा, हमें यहाँ मिलेगा x धन x यानी कि 2x ऋण थीटा, ये बराबर होगा शून्य के। अब अगर दोनों तरफ मैं थीटा जोड़ दूं तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा कि जो 2x है वो बराबर हो जाएगा थीटा के। और अगर 2x बराबर है थीटा के, और अब अगर मैं दोनों तरफ 2 से विभाजित कर दूं तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा कि x जो है वो बराबर मिलेगा हमें एक बटा दो, एक बटा दो गुणा थीटा के। तो यहाँ पर हमें ये मिल चुका है कि जो x है वो थीटा का आधा है, और यही तो हमें साबित करना था कि जो x है वो थीटा का आधा होता है, जो है अंतर्लिखित कोण का प्रमेय। तो हमने इसे साबित कर दिया। अब जरा इसके जो बाकी दो प्रकार हैं जहां पे दोनों भुजाएं केंद्र के एक ही तरफ हों और दोनों भुजाएं केंद्र के अलग-अलग तरफ हों, तो वो वाला भी सिद्ध कर लेते हैं। तो चलो हम आगे बढ़ते हैं।
तो चलो अब यहाँ पर हम हमारे अंतर्लिखित कोण की जो दोनों भुजाएँ हैं वो अलग-अलग तरफ लेते हैं हमारे केंद्र के। तो यहाँ पर ये दो भुजाएँ मैंने अलग-अलग तरफ ले ली हैं। तो ये रहा हमारा अंतर्लिखित कोण x और इसके साथ मैं बना लेता हूँ हमारी अंतखंडित चाप। तो ये हो जाएगी हमारी अंतखंडित चाप, इसे मैं पीले रंग से दर्शा रहा हूँ यहाँ। और इसके साथ साथ हमें बनाना है हमारा केंद्रीय कोण। तो यहाँ से लेकर केंद्र से और यहाँ तक ये हो गया हमारा केंद्रीय कोण। इसे मैं नाम दे देता हूँ यहाँ पर थीटा। अब यहाँ पर हम वही इस्तेमाल करेंगे जो हमने अभी-अभी साबित किया, जहाँ पर अंतर्लिखित कोण की एक भुजा केंद्र से गुजरती हो। तो चलो यहाँ से मैं एक रेखाखंड बना लेता हूँ जो केंद्र से गुजर रहा है, और इसके बनाते ही तुम अगर यहाँ ध्यान दो तो यहाँ दो अंतर्लिखित कोण बन चुके हैं। यहाँ पर ये एक अंतर्लिखित कोण ये वाला, इसे मैं नाम दे देता हूँ यहाँ x1, और एक और अंतर्लिखित कोण यहाँ पर ये वाला, इसे मैं नाम दे देता हूँ यहाँ x2। और जो x1 अंतर्लिखित कोण का जो केंद्रीय कोण है वो यहाँ पर है ये वाला, इसे मैं नाम दे देता हूँ थीटा वन। और जो ये वाला कोण है ये केंद्रीय कोण है इस अंतर्लिखित कोण का, इसे मैं नाम दे देता हूँ यहाँ थीटा टू। अब अगर तुम देखो तो ये जो अंतर्लिखित कोण है x1 वो थीटा वन केंद्रीय कोण का आधा होगा। तो यहाँ मैं लिखता हूँ कि जो x1 है वो थीटा वन का आधा होगा, और उसके साथ ही साथ जो x2 है, जो x2 है वो भी उसके केंद्रीय कोण थीटा टू का आधा होगा। तो यहाँ मैं वो भी लिख देता हूँ। ये बिल्कुल उसी प्रकार से है जैसे हमने ऊपर साबित किया। अब हमें चाहिए ये कोण, ये कोण हमारा x, और हमें चाहिए ये कोण हमारा थीटा। तो तुम देखो अगर हम x1 और x2 को जोड़ते हैं तो हमें x मिल जाएगा, और थीटा वन और थीटा टू को जोड़ेंगे तो यहाँ पे हमें थीटा मिल जाएगा। तो चलो मैं यहाँ लिखता हूँ कि जो x है वो दरअसल बराबर है x1 धन x2 के। तो हमें क्या मिलेगा? अब जो x1 है वो तो एक बटा दो थीटा वन है, और जो x2 है वो एक बटा दो थीटा टू है। तो वो मैं यहाँ लिखता हूँ कि वो एक बटा दो थीटा टू है। तो हमें x क्या मिल जाएगा? हमें x जो है वो बराबर मिलेगा, यहाँ पे एक बटा दो, एक बटा दो तो मैं समान निकाल सकता हूँ बाहर, तो एक बटा दो मैं बाहर निकाल लेता हूँ, और अंदर हमारे पास बचेगा थीटा वन धन थीटा टू।
और थीटा वन धन थीटा टू तो ये वाला कोण है जो है हमारा थीटा। तो ये हमें बराबर मिलेगा एक बटा दो गुणा थीटा। और यही तो हम साबित करना चाहते थे कि जो x है, जो हमारा अंतर्लिखित कोण है, वो बराबर है हमारे केंद्रीय कोण थीटा के आधे के। तो ये है एक बटा दो गुणा थीटा। तो हमने ये यहाँ पर भी साबित कर दिया। अब उसी तरह से हम यहाँ पर एक और उदाहरण ले सकते हैं, एक और प्रकार ले सकते हैं, जहाँ पर जो अंतर्लिखित कोण की दोनों भुजाएँ हैं वो केंद्र के एक ही तरफ हों। तो वो मैं यहाँ उदाहरण लेता हूँ। तो यहाँ पर ये मैं बना लेता हूँ हमारा अंतर्लिखित कोण और इसकी दोनों जो भुजाएँ हैं वो केंद्र के एक ही तरफ हैं। तो यहाँ पर ये हो जाएगा हमारा अंतर्लिखित कोण, इसे मैं नाम दे देता हूँ x, और मैं बना लेता हूँ हमारी अंतखंडित चाप, तो वो यहाँ हो जाएगी, ये हो गई हमारी अंतखंडित चाप, और इसके साथ हमें बनाना होता है हमारा केंद्रीय कोण। तो अब ज़रा केंद्रीय कोण पे ध्यान देना, तो यहाँ से लेके ये है केंद्र और ये हो जाएगा हमारा केंद्रीय कोण, इसे मैं नाम दे देता हूँ यहाँ थीटा। तो हमें यहाँ भी साबित करना है कि जो x है वो बराबर होगा एक बटा दो गुणा थीटा के, ये हमें यहाँ साबित करना है। अब इसे हम बिल्कुल इसी प्रकार से साबित करेंगे। यहाँ पर हम एक और रेखाखंड बना लेंगे, एक और किरण बना लेंगे जो हमारे केंद्र से गुजरेगी। तो अब क्या होगा यहाँ पर, यहाँ पर हमें अंतर्लिखित कोण मिल गए और यहाँ पर देखो तो ये एक बड़ा अंतर्लिखित कोण हमें यहाँ मिल रहा है। तो ये वाले बड़े अंतर्लिखित कोण को मैं यहाँ नाम दे देता हूँ कि इसका नाम मैं यहाँ दे देता हूँ x1, और इस अंतर्लिखित कोण का जो केंद्रीय कोण है वो ये है, ये बड़ा वाला, तो यहाँ इसको भी मैं नाम दे देता हूँ थीटा वन। उसी तरह से एक और अंतर्लिखित कोण बन रहा है यहाँ पे, ये छोटा वाला, तो ये है अंतर्लिखित कोण छोटा वाला, इसे मैं नाम दे देता हूँ x2। तो इसकी जो केंद्रीय कोण है, इसका जो केंद्रीय कोण है वो है यहाँ पर, और इसे हम नाम दे देते हैं थीटा टू। अब बस हमें वही बात करनी है जो यहाँ की थी। अब x1 जो है वो अंतर्लिखित कोण है ये वाला, तो ये वाला जो अंतर्लिखित कोण है x1 वो बराबर होगा इसके केंद्रीय कोण का आधा, और इसका जो केंद्रीय कोण है वो है ये बड़ा वाला केंद्रीय कोण थीटा वन, तो ये बराबर होगा एक बटा दो गुणा थीटा वन। और उसी तरह से ये वाला जो छोटा अंतर्लिखित कोण है x2, ये वाला, वो होगा इसके केंद्रीय कोण का आधा, और इसका केंद्रीय कोण है ये थीटा टू। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ कि जो x2 है वो होगा एक बटा दो गुणा थीटा टू।
पर हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए ये अंतर्लिखित कोण x। तो अब अगर तुम देखो तो जो अंतर्लिखित कोण x है वो हमें कैसे मिलेगा? जब हम इस बड़े कोण x1 में से x2 को घटाएंगे तो हमें x मिल जाएगा। तो चलो मैं यहाँ लिखता हूँ कि अगर हम x चाहते हैं तो हमें क्या करना होगा? तो हमें x1 में से x2 कोण को घटाना होगा तो हमें मिल जाएगा x। अब ये बराबर होगा, जो x1 है वो यहाँ पे एक बटा दो थीटा वन, तो मैं यहाँ लिखता हूँ एक बटा दो थीटा वन ऋण जो x2 है वो है एक बटा दो थीटा टू। अब अगर मुझे यहाँ x चाहिए तो वो जो है वो बराबर होगा, यहाँ पर मेरे पास एक बटा दो समान है तो इसे मैं बाहर निकाल लेता हूँ, तो एक बटा दो आ जाएगा बाहर और अंदर हमारे पास बचेगा यहाँ पे है थीटा वन और ऋण यहाँ पे है हमारे पास थीटा टू, तो ये हो जाएगा हमारा x। अब यहाँ पे हमें मिल रहा है थीटा वन ऋण थीटा टू। थीटा वन है ये बड़ा वाला कोण, थीटा टू है ये छोटा वाला कोण, और जब इस बड़े वाले कोण में से ये छोटा वाला कोण हम घटाएंगे तो हमें मिल जाएगा थीटा, और यही तो हम चाहते थे। तो हमें ये बराबर मिल रहा है, ये हमें बराबर मिल रहा है एक बटा दो जो यहाँ पे था, और थीटा वन ऋण थीटा टू हमें मिल रहा है थीटा। तो हमें मिल गया कि x जो है वो बराबर है एक बटा दो गुणा थीटा। तो यहाँ पर हमने अंतर्लिखित कोण हर तरीके से साबित कर दिया।